Namskar dosto, ramkailash दोस्तों, pratapgarhblogs channel में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा अंकुरित nenua की बुआई करने के कितने दिन बाद जो है पौध निकलना शुरू हो जाता है। हमने दोस्तों देख पाइए पाते होंगे आप कि नेनुआ की बुआई किए थे, वो भी अंकुरित करके बुआई किए थे। तो आज इसे कितना दिन हुआ है जो अंकुरित बुआई करने के ये जो है पौध निकला है। सबको दोस्तों इस video में आपको बताया जाएगा। video को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए, video को लाइक कर दें। ऐसा ही video देखना पसंद करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारा हर video आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल सुझाव है नीचे कमेंट जरूर करें। अगर दोस्तों हम बात करते हैं कि ठंडी सर्दी के सीज़न में अगर हम nenua की बुआई करना चाहते हैं तो इसमें क्या है किसान भाइयों की बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। और जब भी आप बुआई करें सर्दी ठंडी के मौसम में तो बीज को अंकुरित करके ही बुआई करें। बीज को अंकुरित कैसे किया जाता है उसके बारे में हमने video बनाया है। अगर वो video आप नहीं देखें तो इस video को लास्ट में लगा देंगे, उस video को आप देख करके बहुत ही आसानी से अपने nenua के बीज को अंकुरित कर सकते हैं। तो इसे हम जो है अंकुरित करके यहाँ पर बुआई किए थे, तो ये हमें कल से जो है दिखाई देने लगा है, जो nenua का पौधा तैयार हो रहा है कल से, यानी इसे लगभग आज 21 दिन हो चुका है। जब भी nenua का बुआई करते हैं ठंडी सर्दी के सीजन में तो उसमें समय लगता है। और अभी ये 21 दिन बाद जो है, जो कि अंकुरित nenua का बीज हम यहाँ पर बुआई किए थे। तो किसान भाइयों आप लोग भी nenua की बुआई जो है कर सकते हैं। हमने किया था 21 दिसंबर को, आज
12 जनवरी हो गई है।
और 11 तारीख को ही ये यहाँ पर हमें पौध निकलते हुए दिखा, यानी कि लगभग 21 दिन लग गए हैं। तो इसी तरह से हमारे जो भी किसान भाई हैं nenua की बुआई कर सकते हैं। बाकी जो भी आप अपने हिसाब से बुआई करना चाहते हैं तो हमेशा जो है अंकुरित बीज ही बुआई करें, क्योंकि अंकुरित जो बीज होता है उसे जो है 100% जमाव यानी पौध बनने की उम्मीद होती है। अगर हम nenua की बुआई कर रहे हैं, अंकुरित नहीं किए हैं, तो उसमें क्या है कि जमाव भी नहीं लेगा, या ऐसा भी हो सकता है कि जो है बीज वहीं पर सड़ भी सकता है। तो nenua की जब भी बुआई करें तो अंकुरित करके बोएं और बहुत ज़्यादा नीचे नहीं बुआई करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा नीचे बुआई कर देंगे तो भी हो सकता है कि ज़्यादा समय लगे, या ये भी हो सकता है कि बीज सड़ भी सकता है। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। Thank दोस्तों video वॉच करने के लिए।